हम यहाँ पर बात कर रहे हैं the art of being nothing, कुछ नहीं होने की कला। देखो, एट द एंड जो डेथ है वो आपको कुछ नहीं तो कर ही देगी, आपको ज़ीरो तो कर ही देगी। और आपकी चाहे कितनी भी अटैचमेंट्स हो, फिजिकल हो, साइकोलॉजिकल अटैचमेंट्स हो, वो सारी एक टाइम के बाद ज़ीरो होनी है, ख़त्म होनी है। क्यों ना हम उसको अभी से बियर करके अपने माइंड में, क्यों ना हम उसको अभी से याद करके अपनी लाइफ को जिएं। हम हमेशा कुछ ना कुछ होने की कोशिश करते हैं, हमारे अंदर हमेशा ब्रेन में एक्टिविटी चलती रहती है और हम उन थॉट्स को, थॉट्स पर रिएक्ट करते रहते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं हम अपने आप को अपने समाज से, अपने रिलेशनशिप में, अपने देश से, अपने रिलीजन से। But at the end we have seen, हमने देखा हुआ है कि एट द एंड फैक्ट क्या है, रियलिटी क्या है। अगर हम फैक्ट देखें, डेथ इज अ फैक्ट। इसका मतलब ये नहीं कि हम, हम जो हैं वो इन चीज़ों का हिस्सा ना रहें। इसका मतलब ये है कि हम इन चीज़ों से बंधे ना, हम किसी भी आइडियोलॉजी, किसी भी बिलीफ या किसी भी फिजिकल चीज़ से हम कंडीशन ना हो, उससे अटैच्ड ना हो, उससे बाउंडेड ना हो, जिससे कि हमारी मुक्ति या हमारी, हमारी फ्रीडम रुक सके। Just live freely, complete passion के साथ, जिसमें कोई बाउंडेशन ना हो। आप अगर किसी चीज़ को कर रहे हो तो, और, और अगर आपको उस चीज़ में पता है कि आप, आपके लिए वो चीज़ एट द एंड ज़ीरो ही है, तो आप उस चीज़ को कितने फ्रीडम के साथ करोगे। आप उस चीज़ में उसको विदाउट रिजल्ट्स के, विदाउट इवन इंटरनल या एक्सटर्नल प्रेशर के, आप बिल्कुल फ्री होकर उस काम में रहोगे, क्योंकि यहाँ पर आपके लिए, आपके लिए कोई अटैचमेंट नहीं है। आप उसके फ्रूट से, आप उसके रिजल्ट से, आप उसके लॉस और गेन से ऊपर आ चुके हो। आप बस अब एक meditation में हो जिसमें आप वही कर रहे हो जो इम्पोर्टेंट है, जो ज़रूरी है, क्योंकि एट द एंड लास्ट में डेथ सब कुछ तो छीन ही लेनी है।
तो इस चीज़ को हम याद रखें, इस चीज़ को हमारे अंदर इस चीज़ की रियलाइजेशन एक, एक बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। और ये रियलाइजेशन ऐसे नहीं कि एक बार में ही आ जाएगी। हम देखें अगर चीज़ों का नेचर, चीज़ों का अगर हम टेम्परेरी नेचर देखें, जो भी इस दुनिया में है, फिजिकल या साइकोलॉजिकल, साइकोलॉजिकल में अगर हम कोई भी स्ट्रक्चर देखें, ह्यूमन बीइंग देखें, फिजिकल में अगर हम अगर हम फिजिकल में कैसी भी चीज़, वो एक ना एक दिन एंड होनी है। और अगर साइकोलॉजिकल देखें, अटैचमेंट, हमने किसी से बहुत ज़्यादा अटैचमेंट पाल ली, एंड होनी है एक ना एक दिन वो अटैचमेंट। हमारे अंदर डर है, वो डर वो डर ख़त्म हो जाएगा। हमारे अंदर और भी बहुत सारे करप्शंस हैं, ये सारी चीज़ें टेम्परेरी है, इनका नेचर हमें ये चीज़ बताता है, ये चीज़ हमें रियलाइज़ करवाता है, ये इंसाइट देता है कि हमें चीज़ों को लेकर बिल्कुल फ्री अप्रोच रखनी चाहिए, नॉट की बाउंडेड अप्रोच। क्योंकि जब हम किसी भी चीज़ से जुड़ जाते हैं, बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ से हम हम अटैच हो जाते हैं, तो फिर हम ओल्ड हो गए, हम पुराने हो गए, हम सेकंड हैंडेड हो गए। लाइफ तो हमेशा नहीं है, वो वो अपने आप को चेंज कर रही है, हर मोमेंट बदल रही है। जिसका मतलब ये है कि आप भी चीज़ों को इकट्ठा ना करें। वही चीज़ें हो गई, चाहे वो भौतिक चीज़ें हो गई, चाहे वो मनोवैज्ञानिक चीज़ें हो गई। हम बस चीज़ों को एक खेल की तरह लें और और उनको उस मोमेंट में जब वो जैसे नेचर में है उसको उस टाइम पर बस देखें, एंजॉय करें, उसका लुत्फ़ उठाएं, ना कि उससे कुछ हम एक्सपेक्ट करें। एट लास्ट, अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं मेरा कंप्लीट sprituality प्रोग्राम, जिसमें कि हम Daily meditation करते हैं, डेली शांत बैठते हैं, हम कुछ नहीं होते, जीरो होते, नथिंग होते हैं, और ये आर्ट ऑफ Nothingness आपको आनी चाहिए। तो इस प्रोग्राम में पहले मैं आपको थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट्स क्लियर करवाऊंगा, उसके बाद फिर Daily meditation हम करेंगे, ज़िंदगी भर के लिए चलती रहेगी ध्यान आपका, meditation लाइफ टाइम के लिए आपके साथ चलता रहेगा। तो इस प्रोग्राम को ज्वाइन करें। कमेंट सेक्शन में मैं अपना What'sapp नंबर दे रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में भी दे रहा हूँ, जाइए और इस प्रोग्राम को ज्वाइन कीजिए। Thank you very much.